Hello guys, how are you? कैसे हैं आफ? I hope कि ठीक ही होगे. I am Muhammad Naeem और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल. आज हम आपको जो टोपिक पढ़ाने वाले हैं वो टोपिक है हमारा Tignometry और Tignometry के जितने भी हमारे formula होते हैं जो high school के point of view से important होते हैं आज हम उनकी सारे formula की एक list बना कर यहाँ आपको द इसके बाद जो हमारा next topic रहेगा वो topic रहेगा हमारा sin square theta plus cos square theta जो हमारी identity होती है उसको पिरूफ करना उसके बाद हमारा next topic रहेगा सेg square theta minus 10 square theta को one पिरूफ करना को सेg square theta minus 4 square theta को one पिरूफ करना तो आज का जो हमारा topic है वो topic है हमारा जितने भी हमारे high school के point of view से होर्मूले है टिग्नोमेट्री ये, उनकी हम आज एक लिष्ट बनाकर आपको दे रहे हैं, तो चलिए ये लिष्ट बनाते हैं, जैसे वन, पहला हमारा होता है, साइग, 90-θ, is equal to होता है, कोस थीटा, सेगिंड हमारा होता है, कोस थीटा, कोस थीटा नहीं, 90-θ, 90-θ, is equal to होता है, साइग थीटा, साइग, 90-θ, is equal to होता है, कोस थीटा, कोस थीटा, कोस थीटा, 90-θ, is equal to होता है, सेग थीटा, सेग, 90-θ, is equal to होता है, कोस थीटा, एंड, कोस थीटा, 90-θ, is equal to होता है, सेग थीटा, तीन आइटिटी और होती हैं हमारी, साइग थीटा, पिलस, कोस थीटा, is equal to होता है, बन, सेग थीटा, माइनस, तैन थीटा, is equal to होता है, बन, कोसेग, कोसेग स्क्वाइर थीटा, माइनस, कोट स्क्वाइर थीटा, is equal to होता है, 1, sin square theta plus cos square theta की value 1 होती है sec square theta minus 10 square theta की value 1 होती है cos square theta minus 4 square theta की value 1 होती है और यह हमारी ऐसी identity होती है इनको हम prove भी करते हैं इनको हम derive करते हैं next हमारी है sin theta is equal to होता है 1 upon cos theta 10 theta is equal to होता है 1 upon cos theta next है cos theta is equal to होता है 1 upon sec theta अब इसके अलावा और भी है हमारे formula है लेकिन आप पहले इनको written कीजिए आगे बढ़ते हैं next लिखते हैं sin 2 theta is equal to होता है 2 sin theta into cos theta cos 2 theta is equal to होता है हमारा cos के तीन formula होते ही एक होता है in term of sin यानि sin के पदो में 1 minus 2 sin square theta in term of cos cos के पदो में 2 cos square theta minus 1 and in term of cos and sin cos और sin के पदो में cos square theta minus sin square theta next हमारा होता है cos 2 theta का formula in term of 10 10 के पदो में क्या होता है 1 minus 10 square theta upon 1 plus 10 square theta next हमारा होता है 10 10 2 theta is equal to होता है 2 10 theta upon 1 minus 10 square theta next है हमारा sin 2 theta sin 2 sin 2 theta का formula in term of 10 10 के पदो में 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta यह हमारे वो formula है जो high school के trigonometry में यूज किये जाते हैं Thanks